नमस्कार, मैं हूँ मनोज मनु, Editor's Choice में आपका स्वागत है। सूचना का अधिकार एक ऐसा हथियार जिसके जरिए हम लोकहित की कोई भी सूचना सरकार से मांग सकते हैं, चाहे सरकार इसके लिए राजी हो या फिर नहीं। लेकिन अब धीरे-धीरे इस अधिकार को हाशिए पर धकेला जा रहा है। सूचना आयुक्तों के अधिकार में कटौती हो रही है और उनके ओहदे को भी कम किया जा रहा है। राज्यों के सूचना आयुक्त की नियुक्ति भी केंद्र सरकार करेगी, यानी कि केंद्र और राज्य के बीच फिर से टकराव होने जा रहा है। विस्तार से चर्चा करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर सरकार के प्रस्ताव में है क्या। लेकिन सबसे पहले नजर सुर्खियों पर।
हेडलाइंस के सह प्रायोजक है जालिम लोशन। दांत खाज खुजली से तुरंत आराम, जालिम लोशन।
हरियाणा के सोनीपत में बोले प्रधानमंत्री मोदी, 370 हटाने और बालाकोट का जिक्र होने से कांग्रेस के पेट में दर्द क्यों? आईएनएक्स मीडिया केस में सीबीआई ने दाखिल की चार्जशीट, सुप्रीम कोर्ट ने रखा चिदंबरम की जमानत अर्जी पर फैसला सुरक्षित। अयोध्या मामले पर मुस्लिम पक्षकार ने कहा, सुन्नी वक्फ बोर्ड को छोड़ किसी पक्ष को मंजूर नहीं है समझौता। फरवरी 2020 तक ग्रे लिस्ट में रहेगा पाकिस्तान, टेरर फंडिंग बंद करने के फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स से मिली कड़ी चेतावनी। लखनऊ में हिंदू समाज पार्टी नेता कमलेश तिवारी की गला रेत कर हत्या, आरोपियों की तलाश में जुटी पुलिस। दिल्ली पुलिस के थानों पर हो सकते हैं फिदायीन हमले, खुफिया एजेंसी ने जारी किया अलर्ट। जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े होंगे देश के अगले मुख्य न्यायाधीश, मौजूदा सीजेआई रंजन गोगोई ने की सरकार से सिफारिश। एनसीपी नेता प्रफुल्ल पटेल ने ईडी दफ्तर में हुई पूछताछ, इकबाल मिर्ची से जुड़े केस में हुए सवाल जवाब। दिल्ली विधानसभा के स्पीकर रामनिवास को छह महीने की जेल की सजा, जबरन बीजेपी नेता के घर में घुसने का था केस। और जल्द ही लेह जाएँगे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, चीन और पाकिस्तान से लगी सीमा पर करेंगे निरीक्षण।
सूचना एक शब्द जिसको लेकर तरह तरह की चर्चा होती है। सूचना एक शब्द जो आज के समय में सबसे बड़ी ताकत और सबसे बड़ी शक्ति मानी जाती है। अब सूचना को लेकर पहरा लगाने की कोशिश की जा रही है। सरकार एक प्रस्ताव भी तैयार कर रही है, इसलिए उस प्रस्ताव पर विचार करने की बात कर रही है। तमाम तरह की जो विपक्षी पार्टियां, विपक्षी नेता उसे मुद्दा बनाने की बात कर रहे हैं। लेकिन आखिर ये पूरा मसला है क्या? सरकार इस मसले को लेकर क्या करना चाह रही है? मुख्य चुनाव आयुक्त, माफ कीजिए, मुख्य सूचना आयुक्त और सूचना आयुक्त का कार्यकाल अब कम किया जा रहा है। फिलहाल मुख्य सूचना आयुक्त का दर्जा मुख्य चुनाव आयुक्त और सूचना आयुक्तों को दर्जा चुनाव आयुक्त के बराबर होता है। इस साल जुलाई में केंद्र सरकार ने RTI एक्ट में संशोधन किया, जिसके तहत केंद्र और राज्य सरकार अब मुख्य सूचना आयुक्त और आयुक्तों के कार्यकाल, पारिश्रमिक और सेवा शर्तों में बदलाव करने जा रही है। इसी के तहत department of personnel and training यानी कि डीओपीटी के नए ड्राफ्ट में मुख्य सूचना आयुक्त का कार्यकाल पांच से घटाकर तीन साल करने का प्रस्ताव है। मौजूदा समय में मुख्य सूचना आयुक्त और आयुक्तों को सरकारी घर और तमाम वो भत्ते मिलते हैं जो मुख्य चुनाव आयुक्त और सुप्रीम कोर्ट के जज को मिलते हैं। सुप्रीम कोर्ट के जज को ढाई लाख रुपए महीना, चौंतीस हजार रुपए महीना भत्ता, किराया मुक्त आवास और हर महीने 200 लीटर ईंधन खर्च मिलता है। लेकिन बदलाव के बाद मुख्य सूचना आयुक्त का पद कैबिनेट सेक्रेटरी और सूचना आयुक्तों को पद केंद्र सरकार के सचिव के बराबर हो जाएगा और वरीयता सूची में इन्हें बहुत नीचे रखा जाएगा। इस ड्राफ्ट को हरी झंडे ही मिलते ही सरकार के पास ये जाएगा, जहां पर इस पर अंतिम मोहर लग जाएगी। इसके साथ साथ सूचना आयोग देश में RTI पर कार्रवाई करने और फैसला लेने की सर्वोच्च संस्था है। चौदह साल पहले पंद्रह जून 2005 को इस बिल को राष्ट्रपति ने मंजूरी दी और 12 अक्टूबर 2005 में सूचना का अधिकार कानून जम्मू कश्मीर को छोड़कर पूरे देश में लागू हुआ। इस वक्त मुख्य सूचना आयुक्त के साथ छह सूचना आयुक्त केंद्रीय सूचना आयोग में तैनात हैं। मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति प्रधानमंत्री की अगुवाई वाली तीन सदस्यीय पैनल करता है। इसमें प्रधानमंत्री के अलावा लोकसभा में विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी के नेता और प्रधानमंत्री द्वारा कोई भी नामांकित व्यक्ति यानी कि केंद्रीय मंत्री होता है। इसी तरह राज्यों के मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति मुख्यमंत्री की अगुवाई में तीन सदस्यीय पैनल करता है। सूचना के अधिकार के तहत सरकारी रिकॉर्ड को देखा जा सकता है। तीस दिनों के अंदर किसी भी सरकारी विषय पर सूचना मांगी जा सकती है। अगर विभाग सूचना देने में देरी करता है तो इस पर जुर्माने का भी प्रावधान बराबर बना हुआ है। संभावित बदलाव के पीछे केंद्र सरकार की दलील है कि इससे RTI की जानकारी लेना आसान होगा।
RTI से जुड़े प्रबंधन में आसानी होगी और पारदर्शिता आएगी। सरकार का कहना है कि 2005 में यह कानून जल्दबाजी में लाया गया, लिहाजा नियम सही नहीं बने हैं। अब बदलाव कर सरकार RTI कानून को मजबूत कर रही है। गृह मंत्री अमित शाह ने केंद्रीय सूचना आयोग के चौदहवें स्थापना दिवस पर कहा है कि देश में ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए कि लोगों को RTI ही दाखिल करने की जरूरत ना पड़े, बल्कि सरकार खुद सामने आकर सूचनाएं दे। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार इसी तरह का प्रशासन देना चाहती है कि सूचना का अधिकार के आवेदन कम से कम आए और लोगों को RTI लगाने की जरूरत ही ना पड़े। 2005 में RTI के जरिए देश में कई बड़े-बड़े खुलासे हुए। मध्य प्रदेश के कुख्यात व्यापम घोटाले में 13 परीक्षाओं में हेराफेरी की गई, इसका खुलासा 2013 में RTI से हुआ। महाराष्ट्र में इकतीस मंजिला आदर्श सोसाइटी गैरकानूनी तरीके से बनाई गई, इसका पता भी RTI के जरिए 2008 में चला। टू जी स्कैम में सरकार को स्पेक्ट्रम के जरिए एक लाख छिहत्तर हजार करोड़ का नुकसान हुआ, इसका खुलासा भी RTI के जरिए हुआ, 2009 में हुआ। वहीं 2018 में एक RTI के जरिए रिजर्व बैंक ने बताया कि पिछले पांच साल में तेरह हजार करोड़ रुपए का फ्रॉड लोन बैंकों के डूब चुका है और 3,800 करोड़ खर्च करने के बावजूद गंगा कितनी साफ हुई है, इसका खुलासा भी, इसकी जानकारी भी केंद्र सरकार ने नहीं दी, तब इसका खुलासा RTI के जरिए हुआ। मनमोहन सरकार के दौरान हर महीने 9000 फोन कॉल्स और ईमेल इंटरसेप्ट किए गए, इसकी जानकारी भी 2018 में RTI के सामने आई। नोटबंदी का ऐलान मोदी सरकार ने बिना रिजर्व बैंक को भरोसे में लिए किया था, इसका पता भी 2019 में RTI के जरिए पता चला। और ये तमाम ऐसे स्कैम हैं जो RTI के जरिए ही देशवासियों को सामने आए, लेकिन अब सरकार RTI की धार को कुंद करने की यानी कि कमजोर करने की तैयारी में लगी हुई है। ऐसी बात तमाम जानकार करते हैं, ऐसी बात तमाम जो राजनेता हैं वो करते हैं। हम समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर सरकार जो प्रस्ताव बना रही है, चूंकि राज्यसभा में और लोकसभा में यह प्रस्ताव पास हो चुका है, कानून बन चुका है, अब सरकार ने डीओपीटी में एक प्रपोजल मूव किया है, भेजा है, उस पर क्या सहमति मिलती है, सरकार अपनी मुहर लगाते ये लागू हो जाएगा। राज्यों में किस तरीके से टकराव होगा, केंद्र की स्थिति क्या होगी, समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन ये पूरा खेल है क्या, इसे हम जानेंगे। एम एम अंसारी साहब जो कि फॉर्मर सीआईसी हैं, नोएडा स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम समझने की कोशिश करेंगे। इसके साथ एस एस वेंकटेश नायक हैं जो कि RTI एक्टिविस्ट हैं, वकील हैं, उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले अंसारी साहब से हम समझेंगे। अंसारी साहब, अभी से नहीं, बहुत लंबे समय से मुझे लगता है कि वीपी सिंह के जमाने से ये पूरी चर्चा चल रही है RTI को लेकर, सूचना के अधिकारों को लेकर। उन्नीस से ये वादा किया गया था कि हम सूचना को लेकर कानून बनाएंगे, लेकिन अटल जी के टाइम पर इसको लागू करने की बात हुई, उसके बाद तब जाकर ये बना। करीब कानून बने हुए अगर देखा जाए तो 14 साल पहले 2005 में ये बना और उसमें सुधार की बात भी होती रही। ये कहा गया कि बहुत सारे इसमें चीज़ें सामने आई हैं, ये देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण था क्योंकि सरकार, सरकारी विभाग, अधिकारी कोई जानकारी नहीं देते थे। तमाम सारी चीज़ें सामने आई, विसंगतियां भी हैं, इसका दुरुपयोग भी हुआ है। लेकिन जो नया कानून बना है, संसद में जो नया कानून पास हुआ है, सरकार उसके जरिए अब प्रपोजल मूव कर रही है। इससे क्या होगा? क्या RTI कानून कुंद हो रहा है, कमजोर हो रहा है? मुख्य सूचना आयुक्त, सूचना आयुक्त चाहे वो केंद्र के हों या राज्य के हों, इनके अधिकारों में कटौती होगी, ये कठपुतली बदलेंगे? क्या कहा जाए नए कानून को लेकर, नए प्रस्ताव को लेकर?
पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि ये जो नया प्रस्ताव है क्यों आया, आपने अभी जो आपने प्रेजेंटेशन दिया उसमें इसका आंसर, इसका उत्तर शामिल है।
जी।
आपने बताया कि जब 2005 में जब ये एक्ट पास हुआ है और लोगों को सूचना का अधिकार मिला तो बहुत सारे लोगों ने सूचना मांगनी शुरू की, जिसमें आपने टू जी, थ्री जी, आदर्श सोसाइटी के घोटाले और इस तरह के जितने भी घोटाले हुए। अब जाहिर है कि उसका असर तो ये हुआ कि एक तरफ तो मनमोहन सरकार की वाहवाही ज़रूर हुई कि हमें सूचना का अधिकार दिया, लेकिन दूसरी तरफ आपने देखा कि वो पूरी सरकार जो है उसके बाद वो गिर गई। आ, तो मैं समझता हूँ कि ये सरकार जो है वो बहुत ही सतर्क हो चुकी है। इनको मालूम है कि सूचना का अधिकार अगर ये सुचारू ढंग से अगर लागू हो गया तो इनके ज़माने के बहुत सारे जो करप्शन केसेस हैं वो बाहर आ जाएंगे। और ये जो पारदर्शिता और मैक्सिमम गवर्नेंस की बात करते हैं, ये बिल्कुल इसका जो इसकी पोल खुल जाएगी। तो मैं समझता हूँ कि पहली बात तो ये डरे हुए, जिसकी वजह से ये इन्होंने RTI एक्ट को डाइल्यूट किया है। दूसरी बात मैं आपसे कहना चाहूँगा कि ये एनडीए सरकार में यानी मोदी सरकार में हमारे बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस का हनन हुआ है। आ, हमें डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको मालूम है कि सीबीआई में क्या हुआ, इलेक्शन कमीशन ने क्या किया या और इदारे और इंस्टीट्यूशन है क्या हुआ। उसी तरह से सीआईसी का भी नुकसान हुआ। एक और बात जल्दी से मैं बताना चाहूँगा, आपने जिक्र किया कि ये 2005 में बहुत जल्दी में पास हुआ। मैं कहूँगा कि ऐसा नहीं हुआ। आपको याद होगा कि 2002 में वाजपेयी सरकार ने freedom of information act pass किया था, लेकिन वो इतने सहमे हुए थे कि उन्होंने इस एक्ट को नोटिफाई ही नहीं किया। उसमें कुछ मॉडिफिकेशन करके 2005 में यूपीए सरकार ने इसको पास किया। तो ये कहना कि ये एक्ट बहुत जल्दी में बनाया गया, ऐसा नहीं है।
नहीं, ये हम नहीं कह रहे, ये सरकार कह रही है।
मैं
सरकार ये कह रही है कि ये बहुत जल्दबाजी में बना, इसमें कई सारी विसंगतियां हैं, कई सारी कमियां हैं, उन्हें सुधार करने की जरूरत है।
हाँ। नहीं, वो उस उस ये मैं उसी
और हम हम ऐसी व्यवस्था बना रहे हैं, हम ऐसी सरकार की व्यवस्था बना रहे हैं कि आपको RTI की जरूरत ही ना पड़े, आ, सूचना के जो अधिकारी हैं वो आपको जानकारी दे दें।
मैं उसी नहीं
तो क्या वाकई ऐसा है या इसके पीछे कुछ छुपा हुआ है?
नहीं बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं है। ये जो बातें की जा रही हैं वो बहकाने वाली बात की जाए। अगर आप ये देखें कि आ, क्या चीज़ें अमेंड की गई हैं तो उसमें देखा यह गया कि जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स हैं उनके स्टेटस को डाइल्यूट किया जा रहा है, उनके टेन्योर और उनके पर्क्स, उनकी सैलरी को इसमें टच किया गया है।
जी।
इसमें कहीं ऐसा नहीं है कि जो आपने आ, सूचना मांगी है जो 30 दिन में जो देनी है वो आपको 20 दिन के अंदर मिल जाए, ऐसा नहीं है।
हम्म।
अगर आप कहें कि दस रुपये फ़ीस लगानी पड़ती है, दस रुपये नहीं देने पड़ेंगे, आपको फ्री सूचना मिल जाएगी, अगर इस तरह की बातें कहें तो मैं ज़रूर कहता कि हाँ ये आ, बहुत ज़्यादा प्रभावी एक्ट है, लेकिन ऐसा नहीं है।
हम्म। हम्म।
और न ही इसमें ये कहा कि अगर जो कोई सूचना सरकार से नहीं मिलेगी तो उसके ऊपर पेनाल्टी जो आज पच्चीस हज़ार की है वो बढ़ कर के एक लाख की हो जाएगी, तो ऐसा कहीं कुछ नहीं किया।
जी।
अगर आपने यानी सूचना आयुक्तों का अगर टेन्योर कम कर दिया, उनके सैलरी पक्ष को कम कर दिया और उनके अपॉइंटमेंट के तौर तरीके को आप, आपने चेंज किया, तो उससे आप कह रहे हैं कि ये प्रभावी हो जाएगा, ऐसा नहीं हुआ। एक बात और बताना चाहूँगा कि पिछले आ, कई सालों में जो अपॉइंटमेंट्स हुए हैं इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स के, वो तब हुए हैं जब हमारे यहाँ की सिविल सोसाइटी के लोगों ने सुप्रीम कोर्ट में जाकर के कंप्लेन किया है और वहाँ से जब डायरेक्शन हुआ है तब हुआ है, वरना सरकार इसको करना नहीं चाहती। तो और एक और बात बताना चाहूँगा कि बहुत सारी सूचनाएँ जो मांगी गई हैं, for example prime minister office से मांगी गई हैं कि मिनिस्टर के ख़िलाफ़ कितनी कंप्लेंट्स आई हैं, उसके ऊपर आपने क्या एक्शन लिया, वो सूचना नहीं दी गई।
जी।
आपको मालूम है कि डिफेंस डील्स में अगस्ता वेस्टलैंड हेलीकॉप्टर्स के मामले में या राफेल डील में लोगों ने सूचनाएं मांगी, वो नहीं मिल रही हैं। ये इलेक्टोरल बॉन्ड्स के बारे में लोगों ने इंफॉर्मेशन मांगी है, अब हमारे साथी वेंकटेश आ गए हैं, उसको बारे में आपको डिटेल बताएंगे, वो भी सूचना नहीं दी गई। यानी डीमोनेटाइजेशन से लेकर के जो हमारे जो लोन के जो डिफॉल्टर्स हैं वो किसी भी तरह की कोई इंफॉर्मेशन नहीं मिल रही है।
अंसारी साहब, ए, ए, बिल्कुल मैं जी।
और इस तरह से ये इंफॉर्मेशन कमीशन को बहुत ही हरास किया जा रहा है ताकि इसको इतना कमज़ोर कर दिया जाए कि ताकि आपको इन्फॉर्मेशन न मिले। और इसमें आपने देखा होगा कि नाराज़गी जो सरकार की हो बड़ी नेचुरल है, इसलिए कि लोगों ने प्राइम मिनिस्टर की डिग्री वगैरह भी मांगनी शुरू कर दी।
जी।
तो कहने का मतलब ये कि अगर आप देखें कि पहले डिकेड में क्या हुआ है और उसके बाद में क्या हुआ, आपने खुद इस के बारे में डिटेल आपने प्रेजेंटेशन दिया।
एक सवाल एक सवाल वेंकटेश साहब, माफ कीजिए अंसारी साहब, मैं आपसे पूछना चाहूंगा, ये जो नया कानून पास हुआ है, सरकार उस पर काम कर रही है, उसमें ये कहा गया है कि जो केंद्र के मुख्य सूचना आयुक्त हैं सूचना आयुक्त हैं उनकी नियुक्ति तो केंद्र सरकार ही करती है, लेकिन जो राज्यों के मुख्य सूचना आयुक्त हैं या सूचना आयुक्त हैं उनकी नियुक्ति भी अब केंद्र सरकार करेगी।
ये
क्या ये ये सच है? और अगर ये सच है तो इससे क्या स्थिति क्रिएट होगी राज्य और केंद्र के बीच?
ये क्या सवाल आप मुझसे पूछ रहे हैं?
जी, आप ही से सवाल है।
देखिए, इस तरह की बात हमने सुनी है, लेकिन वो बाईलाज हमने देखे नहीं हैं कि उसमें क्या किस तरह का प्रावधान है।
जी।
आ, मैं समझता हूं कि अगर ये होगी तो ये अफवाह ही होगी, इसलिए कि हमारा जो आ, फेडरल सिस्टम है उसके तहत और जो ओरिजिनल जो हमारा एक्ट है उसमें इस तरह का कोई प्रावधान नहीं है। हालांकि बड़ा यूनिफाइड एक्ट तो ज़रूर है, लेकिन सेंट्रल जो मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट्स हैं उसके बारे में सेंटर ही अपॉइंट करेगी और स्टेट्स की जो डिपार्टमेंट्स हैं और जो और उनकी एजेंसीज हैं, उनकी पब्लिक अथॉरिटीज़ हैं, उसके बारे में स्टेट गवर्नमेंट्स को ये अधिकार है। तो हमारे ये फेडरल सेटअप का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और अगर ऐसा होगा तो स्टेट्स की कंकरेंस लेनी होगी। ऐसा नहीं है कि जैसे कश्मीर में जैसे चाहे वैसे कर लिया बिना स्टेट की कंकरेंस के।
जी। जी।
तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ा बवाल मचेगा। यानी कश्मीर में तो आपने कर लिया, लोग अभी चुप्पी साधे हुए हैं, लेकिन अगर आप स्टेट्स में करेंगे तो जाहिर है कि बीजेपी सरकारें तो हो सकता है कि चुप रहें, लेकिन जो नॉन बीजेपी सरकार हैं वो ज़ाहिर है शोर मचाएंगी।
जी।
तो ये हमारे फेडरल सेटअप पे एक बहुत बड़ा धावा होगा और मैं समझता हूँ कि ये एक्सेप्टेबल नहीं होगा।
जी।
तो मैं इस समय समझता हूँ कि ये शायद अफवाह ही होगी। वेंकटेश शायद इसके बारे में बताएंगे।
जी, वेंकटेश जी हमारे साथ जुड़ गए हैं। वेंकटेश जी, संसद में पास हो चुका है, सरकार उस पर काम कर रही है, प्रस्ताव भी बन रहे हैं और उन प्रस्तावों में कुछ चीजें सरकार ने, डीओपीटी मंत्रालय ने उस प्रस्ताव को मूव भी किया है।
जी। जी।
आप क्या मानते हो जो नया आ, कानून पास हुआ है, जो एक्ट बना है RTI को लेकर, उसमें कौन कौन सी ऐसी बातें हैं जो इसे मजबूत भी बनाती हैं और कमजोर भी करती हैं?
देखिए, सबसे पहले तो ये आपके दर्शकों को स्पष्ट रूप से पता होना चाहिए कि जिस प्रकार से सूचना का अधिकार कानून के संशोधन में लोगों की सहभागिता को इन्होंने दूर कर दिया, नज़रअंदाज कर दिया, उसी प्रकार से ये जो नए नियम बनने की जो प्रक्रिया है उससे भी देश की जनता को बाहर रखा जा रहा है।
हम्म।
ये बिल्कुल सूचना के अधिकार की जो मंशा है, इसका जो सिद्धांत है, इनके बिल्कुल विपरीत है, नंबर वन। नंबर दो, अभी जो खबर आई है ये केवल मीडिया के कुछ स्रोतों से खबर मिली है कि इन नियम जो ये नियम जो बन रहे हैं तो उनके ड्राफ्ट्स में क्या है, तो उससे उसके आधार पे ही हम बता सकते हैं, क्योंकि सरकारी तरह किसी भी सरकारी महकमे से कोई भी स्पष्ट बातें इनकी इसके बारे में पता नहीं चले हैं।
जी।
तो मीडिया की खबर ये बताती है कि जो कानून में संशोधन से पहले बताया गया था कि मुख्य सूचना आयुक्त के जो ओहदा है वो मुख्य चुनाव आयुक्त के समान होगा और जो अन्य सूचना आयुक्त हैं जो केंद्र सरकार के और राज्यों के जो मुख्य सूचना आयुक्त हैं उनका ओहदा चुनाव आयुक्त के समान होगा और बाकी जो राज्य के सूचना आयुक्त हैं उनका ओहदा एक मुख्य सचिव या चीफ सेक्रेटरी के समान होगा।
जी।
लेकिन अभी जो ये बातें जो प्रचलित हो रही हैं उससे ये पता चल रहा है कि मुख्य सूचना आयुक्त का दर्जा केंद्र सूचना आयोग में कैबिनेट सचिव के समान रखा जाएगा और जो अन्य सूचना आयुक्त हैं वो सरकार के जो सचिव हैं, सेक्रेटरी लेवल के अफसर होते हैं, उनके समान रखा जाएगा और शायद उसी प्रकार के उसी हिसाब से स्टेट्स में भी फ़र्क आएंगे।
जी। सचिव के, जी जी
अब देखिए, इसको आप देखेंगे कैसे, इसके बारे में दो अलग राय हो सकते हैं। कानून में बताया गया था संशोधन से पहले कि ओहदा होगा मुख्य सूचना मुख्य चुनाव आयुक्त के समान। अब नियम बना रहे हैं कैबिनेट सेक्रेटरी के समान या सेक्रेटरीज के समान।
जी।
तनख्वाह के हिसाब से यदि आप देखेंगे तो कुछ खास फर्क नहीं है, लेकिन फर्क कहाँ पड़ता है? कानून में जो बातें बताई गई थी उनको बदलने के लिए दोबारा संसद के पास ही जाना पड़ता है, लेकिन जो नियम है सरकार मन चाहे रूप से उसको बदल सकती है, नंबर वन।
हम्म हम्म
नंबर दो, जो इनको जो कार्यकाल दिया गया था कानून में संशोधन से पहले, वो पाँच साल से बदलकर ये तीन साल को घटाने में ये शायद लगे हुए हैं। ये पहला कोई उदाहरण नहीं है जो मानवाधिकार सुरक्षा अधिनियम जो है, protection of human rights act, उसके तहत भी राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की जो कार्यकाल है, जो पहले पाँच साल की थी, उसको भी घटा के तीन साल कर रहे हैं।
जी।
लेकिन किसी भी प्रकार का कोई जवाब नहीं दे रहे हैं या फिर कारण नहीं बता रहे हैं कि पाँच साल से तीन साल तक घटाने की बात क्यों हो रही है, छः साल को इन्होंने बढ़ाया क्यों नहीं या चार साल तक इसको सीमित क्यों नहीं रखा। ये तीन साल लगाने के पीछे का तर्क क्या है, ये लोगों को समझ में नहीं आ रहा है।
वेंकटेश जी, एक सवाल मैं पूछना चाहता हूं, क्योंकि कानून बने हुए तो चौदह साल हो चुके हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि देश के संतावन दशमलव पांच फीसदी, ninety seven point five percent लोगों ने इसका इस्तेमाल ही नहीं किया है।
जी जी, बिल्कुल।
कुछ गिने चुने लोग हैं, गिनी चुनी आबादी है जिसने इसका इस्तेमाल किया है, अधिकार मांगे हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और यह भी कहा जा रहा है कि इसमें विसंगति है कि ज्यादातर ऐसे लोग हैं जिन्होंने इन सूचनाओं का दुरुपयोग भी किया है। तो इसे कैसे देखें?
देखिए, सबसे पहले ये तो आपके आंकड़े जो हैं ये ज़्यादा सकारात्मक हैं।
जी।
मेरे अपने आंकड़े जो मैंने आंकलन किया है उसके हिसाब से पता ये चलता है, एक अंदाज़ा यही लगा सकते हैं कि देश के निन्यानवे प्रतिशत आबादी ने इस कानून का इस्तेमाल नहीं किया है।
हम्म जी।
ये केवल सूचना आयोगों के वार्षिक प्रतिवेदन के आधार पर निष्कर्ष निकलता है, नंबर वन।
हम्म
इसके पीछे कौन जिम्मेदार है? सबसे पहले जिम्मेदारी तो मैं रखना चाहूँगा राज्य और केंद्र सरकार के दरवाजे के सामने, क्योंकि कानून की छब्बीसवीं धारा में लिखा हुआ है कि कानून के प्रचार प्रसार के कार्यक्रम केंद्र सूचना केंद्र सरकार करेगी और राज्यों में राज्य सरकारें करेंगी।
जी।
इसके ऊपर पर्याप्त मात्रा में काम नहीं हुआ है, पर्याप्त मात्रा में निधियों का फंड्स का आवंटन नहीं हुआ है और एक स्ट्रेटेजिक तौर पर, रणनीति के तौर पर लोगों तक कानून के बारे में जानकारी पहुंचाने के, इसके प्रक्रियाओं के बारे में किस तरह तरह से जानकारी मांगी जाती है, किस तरह से अपील किया जाता है, इन चीज़ों के बारे में लोगों को बताने की कोशिश सरकारी तौर पर नहीं हुआ है। तो ये कारण है कि आज की तारीख में चौदह साल बाद भी कानून का जिस तरह से इस्तेमाल होना चाहिए था वो नहीं हो रहा है। लेकिन आप अगर आंकड़ों को देखेंगे तो आज के तारीख में कुल मिलाकर पिछले चौदह सालों में दो करोड़ से ज़्यादा RTI के आवेदन केंद्र सरकार के तौर पर स्तर पर और राज्य सरकारों के स्तर पर लगे हैं। किसी भी लोकतंत्र के लिए मैं मानता हूं कि ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। अगर मान लीजिए ये एक प्रतिशत की जो इस्तेमाल हो रहा है, आबादी के जो हिस्सा है जो इस कानून का इस्तेमाल कर रहा है, इसको यदि बढ़ाकर हमने दस प्रतिशत तक भी अगर ले ले गए, उसमें सफल हुए, तो आप देखेंगे कि सरकारी कामकाज में RTI का कितना बड़ा बोझ पड़ेगा।
RTI को लेकर जो परिवर्तन करने की बात की जा रही है वेंकटेश साहब, ये कहा जा रहा है कि हम एक ऐसी व्यवस्था बना रहे हैं, सरकार की ओर से गृह मंत्री अमित शाह ने यह बयान दिया कि ऐसी व्यवस्था बना रहे हैं कि RTI की जरूरत ही ना पड़े।
जी
अगर कोई भी व्यक्ति सरकार से कोई जानकारी चाहता है, सूचना चाहता है, पारदर्शिता चाहता है, तो उसे वैसे ही मिल जाए, और इसीलिए कुछ सारे फेरबदल किए जा रहे हैं, परिवर्तन किए जा रहे हैं।
जी।
क्या यही है या इसके पीछे कुछ और?
देखिए, कहनी और कथनी में बहुत बड़ा फर्क हो फर्क है। सबसे पहले तो आदरणीय गृह मंत्री जी ने जो कुछ दिनों पहले जो बता बात बताई वो कोई नई बात नहीं है। ये कानून सूचना अधिकार अधिनियम के धारा चार उपधारा दो में ये बात लिखी गई है कि सरकारों को, लोक प्राधिकरणों को इस प्रकार के कदमों को उठाना चाहिए कि लोगों को मांग कर जानकारी लेने की ज़रूरत कम हो और स्वैच्छिक रूप से लोगों को जानकारी देने की जिम्मेदारी सरकार सरकारों के ऊपर ज़्यादा होना चाहिए। लोगों को खुद ब खुद बातें बताने की चीज़ों के बारे में धारा के आ, कानून के धारा नंबर चार में लिखा गया है। लेकिन करनी में क्या फ़र्क है? फ़र्क ये है कि आज की तारीख में ये अगर आप पाँच साल के जो हमारे जो अनुभव है ये अगर देखेंगे, जानकारी के खुलासे से ज़्यादा जोर दिया जा रहा है आंकड़ों के खुलासे पर, जिसको मैं कहता हूं डैशबोर्ड ट्रांसपेरेंसी, जिसका जिक्र आदरणीय गृह मंत्री जी ने भी कहा था। डैशबोर्ड ट्रांसपेरेंसी क्या होता है? ये बोल दिया कि हमने इतने टॉयलेट्स बना दिए, हमने इतने सारे लोगों को स्कॉलरशिप्स दे दिया, हमने इतने लोगों को आवास योजना के तहत लाभ दे दिया। ये काफी नहीं होता है। क्या पात्र लोगों को ये लाभ मिले हैं? क्या जो आप आंकड़े बता रहे इतने शौचालय आपने बना दिए, वाकई में उतने शौचालय इस्तेमाल हो रहे हैं? पानी की व्यवस्था है वहां पर, वहां पर इसके सुअर की व्यवस्था है ताकि वो रिफ्यूज को वहां से हटाया जाए। इन चीजों को लेकर कोई आंकड़े सामने नहीं आते हैं। उसके अलावा सरकार के अंदर हर प्रकार के निर्णय लेने की जो प्रक्रिया होती है, चाहे ज़मीन का जो इस्तेमाल का जो तरीका है उसको लैंड यूज पैटर्न जिसको बोलते हैं उसको बदलने के बारे में हो, या फिर किसी को आपने कॉन्ट्रैक्ट दे दिया सड़क को बनाने के लिए या उसके मरम्मत के लिए, या फिर आपने किसी की नियुक्ति कर दी, तो उनके पीछे की जो तर्क है, निर्णय लेने की जो प्रक्रिया है, इसमें पारदर्शिता लोग मांग रहे हैं। और ये पारदर्शिता को, इसको ज़्यादा, इन प्रक्रियाओं के ज़्यादा पारदर्शी बनाने के लिए मुझे नहीं लग रहा है, पता नहीं अंसारी जी कैसे इसके बारे में अपना राय रखेंगे, इन चौदह सालों में जिस प्रकार की उम्मीद थी कि कितना इसमें पारदर्शिता आएगी, उस हद तक पारदर्शिता नहीं आई है।
हम्म। अंसारी साहब, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या वाकई पारदर्शिता नहीं आई और सरकार अब जो कदम उठाने जा रही है उससे पारदर्शिता आ जाएगी?
ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल आपने किया है और इससे पहले मैं इस सवाल पे आऊँ, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि अभी जो आ, सरकार ने जो अमेंडमेंट किया है उससे हमारी जो लोकतंत्र है उसके ऊपर एक बहुत बड़ा धावा है।
हम्म।
आ, वो इस तरह से कि जब सूचना आयुक्तों को इलेक्शन कमिश्नर के बराबर माना गया था तो उस समय एक कंसेप्ट ये था कि right to vote is equal to right to information, यानी कि जब राइट टू वोट हम तभी एक्सरसाइज कर पाएंगे जब हमारे पास राइट टू नो होगा, यानी हमें जानने का अधिकार होगा ताकि हम गवर्नमेंट की पॉलिसीज़, प्रोग्राम और हमें जो हमारे नेतागण हैं उनके बारे में हम डिटेल्स जान सके सकेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब अगर आपने राइट टू नो को डाइल्यूट कर दिया तो इसका मतलब ये कि लोग अपना राइट टू वोट अपना एक्सरसाइज नहीं कर पाएंगे। तो मैं समझता हूँ कि हमारी हमारे लोकतंत्र पे एक बहुत बड़ा एक आ, आ, इसका निगेटिव इम्पैक्ट होगा।
जी। हम्म।
दूसरी बात जिसका जिक्र जो है वो वेंकटेश भी कर रहे थे कि पारदर्शिता चौदह सालों में कितनी आई। वेंकटेश को मालूम है कि पिछले आठ दस महीना पहले एक हम लोगों ने स्टडी किया था ट्रांसपेरेंसी ऑडिट का, मैं और हमारे साथ हमारे कोलीग थे एन तिवारी साहब। तो उसमें हमने कोशिश ये की थी कि धारा चार के तहत जो मैंडेटरी, जो वॉलंटरी जो डिस्क्लोज़र है वो तमाम पब्लिक अथॉरिटीज़ कितना कर रही हैं। तो हमने ये देखा कि कोई भी ऐसी पब्लिक अथॉरिटी नहीं है जिन्होंने सेक्शन फोर की कंप्लायंस किया हो और वो जो इन्फॉर्मेशन उनको पब्लिक डोमेन में डालनी है वो उन्होंने डाला हो।
जी।
जैसा कि हमारे होम मिनिस्टर साहब ने कहा कि वो RTI को इतना प्रभावी बनाना चाहते हैं कि लोगों को इन्फॉर्मेशन ही नहीं लेनी पड़ेगी, लेकिन मैं समझता हूं कि जब आपके पास जो मैंडेटरी इन्फॉर्मेशन है जो पब्लिक डोमेन में आप नहीं रखते हैं तो ये कैसे कह सकते हैं कि आ, लोगों को RTI डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
RTI डालने की तब ज़रूरत नहीं होगी जबकि तमाम जो इन्फॉर्मेशन लोगों को चाहिए या तमाम जितनी भी पब्लिक एक्टिविटीज़ हैं जो सरकार करती है वो उसका आंकड़े जो है वो तमाम जो है पब्लिक डोमेन में दे। आज तो सूरत हाल यह है कि जो वॉलंटरी डिस्क्लोज़र है वो बिल्कुल नहीं हो रहा है।
हम्म।
पब्लिक में जो अवेयरनेस का जो प्रोग्राम है जो सेक्शन 26 में वेंकटेश ने कहा उसका कहीं पे भी कुछ नहीं हो रहा, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग इंफॉर्मेशन यानी एप्लीकेशन नहीं देते और जो देते हैं वो मायूस हो जाते हैं, बैठ जाते हैं, इसलिए कि सरकार को देना ही नहीं है। और वो तमाम पब्लिक अथॉरिटी जो है वो बहुत ही इंकरेज हो गई हैं। और जिस तरह से अब अपॉइंटमेंट हुए हैं इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स का, वो पेनाल्टी वगैरह भी नहीं लगाते, वो दो परसेंट से कम केसेस में पेनाल्टी लग रही है। तो कहने का मतलब ये कि इस समय जो पब्लिक अथॉरिटीज़ हैं वो काफ़ी बोल्डन हो चुकी हैं। जो इंफॉर्मेशन पब्लिक डोमेन में डालना चाहिए वो नहीं दे रहे हैं, जो इन्फॉर्मेशन मांगी जा रही है वो भी नहीं दे रहे हैं। और मैंने आपको एक मिसाल दिया कि ministry of home affairs, ministry of defence, PMO और तमाम पब्लिक अथॉरिटी जहाँ पे वेंकटेश वगैरह ने एप्लीकेशंस लगाई हैं, वहाँ कहीं से भी इंफॉर्मेशन नहीं मिल रही है। तो ये कहना बड़ा आसान है कि बहुत ही पारदर्शी हम बनाने जा रहे हैं सिस्टम को, मैक्सिमम गवर्नेंस होगी और पारदर्शिता होगी सिस्टम में।
जी।
मैं समझता हूँ कि इस समय जो सरकार जो काम कर रही है वो बहुत ही ओपेकली कर रही है और it is shrouded all in secrecy. कोई भी इंफॉर्मेशन जो है पब्लिक डोमेन में नहीं आ रही है और शायद uh, उसको छिपाने के लिए uh, ये एक ऐसी कोशिश हो रही है कि ऐसा कमीशन कंस्टिट्यूट हो जाए जिससे लोग इंफॉर्मेशन।
जी। वेंकटेश जी, ये कहा जा रहा है कि कार्यकाल जो, जो पांच साल की नियुक्ति है वो तीन साल हो जाएगी। इसके साथ साथ नियुक्ति का अधिकार केंद्र सरकार के पास आ जाएगा। पहले एक समिति बनती थी और वो समिति कितनी पावरफुल थी, पारदर्शिता और स्वच्छता के आधार पर स्थिति चीजें होती थी, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि अब उनकी नियुक्ति सीधे सरकार के हाथ में होगी और अगर सरकार को लगेगा कि कोई भी मुख्य सूचना आयुक्त या सूचना आयुक्त ठीक से काम नहीं कर रहा तो सीधे सरकार हटा सकती है।
देखिए, इसमें दो बातें हैं। सबसे पहली बात यह है कि नियुक्ति की प्रक्रिया में कोई संशोधन नहीं हुआ है।
जी।
आज के तारीख में केंद्र सरकार के केंद्र सूचना
नहीं, वर्तमान में तो सरकार में कोई अभी तक परिवर्तन नहीं किया, लेकिन जो एक्ट में, कानून में जो जो बातें रखी गई हैं उनमें वो है।
बिल्कुल बिल्कुल जी नहीं, उनमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ है।
जी।
केवल परिवर्तन ये हुआ है कि जो तनख्वाह और कार्यकाल के बारे में नियम बनाने का जो शक्ति है वो केंद्र सरकार को दिया गया है।
जी। जी।
जो नियुक्ति की जो शक्ति है वो अभी भी राज्य सरकारों के पास है। लेकिन ये दूसरी बात है कि जब तक आप तय नहीं करेंगे कि कितने कार्यकाल तक आप किसी सूचना आयुक्त की नियुक्ति करेंगे और उनको कितना तनख्वाह आप देंगे, तब तक नियुक्तियां होंगे नहीं।
जी। हम्म।
तो एक अप्रत्यक्ष रूप से, परोक्ष रूप से नियुक्ति का जो शक्ति है केंद्र सरकार के हाथों में चली गई।
जी।
तो आज की तारीख में देखिएगा कई सारे सूचना आयोगों में, राज्यों में रिक्तियां हैं, वैकेंसीज हैं, लेकिन नियुक्तियां इसलिए नहीं हो पा रही हैं।
हम्म।
एक कारण उनका सबसे अहम कारण यह है कि राज्य सरकारों को किसी प्रकार की दिशा निर्देश नहीं है कि कितने कार्यकाल तक सूचना आयुक्तों को नियुक्त किया जाना चाहिए और उनको तनख्वाह क्या देना चाहिए।
जी।
तो नियुक्ति ऐसे नहीं कर सकते आप, ये सारे बातों को नियुक्ति से पहले बताना पड़ेगा और उनके जो कॉन्ट्रैक्ट होता है या अपॉइंटमेंट लेटर होता है, ये सारे बातें उनमें शामिल होनी चाहिए। लेकिन
क्या क्या सूचना, मुख्य सूचना आयुक्त और सूचना आयुक्त को जो हटाने की प्रक्रिया है वो भी पूर्व की तरह रहेगी?
वो भी पूर्व की तरह रहेगी, जो उसमें कोई फेरबदल नहीं हुआ है। केंद्र सरकार उसमें कोई दखलंदाजी नहीं कर सकती। लेकिन नियुक्ति की प्रक्रिया में जैसे मैंने बताया, अपरोक्ष रूप से केंद्रीय सरकार की भूमिका जो है वो कुछ ज़्यादा ही हो गया है इन नियमों की वजह से। कल को देखिए, नियम बनाने के पीछे एक और समस्या ये है कि हो सकता है आज इन्होंने तय कर दिया, मान लीजिए कल इन्होंने तय कर दिया कैबिनेट सेक्रेटरी का दर्जा मुख्य सूचना आयुक्त को देंगे और सचिव का दर्जा बाकी सूचना आयुक्तों को देंगे, ठीक है।
जी। जी। जी।
अगर मान लो उन्होंने दो साल बाद उन नियमों को खत्म कर दिया और बोला हम फिर से नए नियम आएंगे, क्योंकि कोई और कारण उठाएंगे उस वक्त, जैसे संशोधन करने के लिए कारण उठाए थे, तो जब तक वो नए नियम नहीं बनेंगे कोई नियुक्तियां नहीं बनेंगी। तो ये समस्या है जो एक तरह से जो शक्ति है अपरोक्ष रूप से केंद्र सरकार के हाथों में केंद्रीकृत हो गई है, जो कानून के कानून का मूल उद्देश्य नहीं था। जैसे अंसारी साहब ने बताया, जो संघीय ढांचा है, जो फेडरल क्वालिटी है इसका, कि राज्य सरकारों के तरफ से राज्य सूचना आयोगों के बारे में नियुक्तियां, उनको हटाने की प्रक्रिया, ये सारे चीज़ें ये अलग अलग रहेंगी और खुद कानून तय करेगा, कोई सरकार नहीं तय करेगा। कानून जो संसद के द्वारा बनाया गया है वो तय करेगा कि कार्यकाल कितना रहेगा और तनख्वाह कितना रहेगा। ये जो बुनियादी ढांचा है, बुनियादी फ्रेमवर्क है, इसको बदलकर सरकार जो है, केंद्र सरकार अपने हाथों में कुछ ज़रूरत से ज़्यादा शक्तियों को इन्होंने समेट ले लिया है, समेट लिया है, जी
समेटा जा रहा है और उसके कारण तरह तरह के सवाल उठ रहे हैं। विपक्षी पार्टियां और विपक्षी नेता इस बात को लेकर कह रहे हैं कि सरकार जो RTI एक्ट है उसमें बदलाव कर रही है, उसको कमजोर कर रही है, उनकी नियुक्ति में एक एक तरह से अपना प्रभाव दिखाने की कोशिश कर रही है।
जी।
लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि नियुक्तियां पहले हो तो, और ये भी बात सच है कि जागरूकता के बावजूद भी, इतना बड़ा शक्ति होने के बावजूद भी अब तक देश के एक बड़े हिस्से ने इसका इस्तेमाल नहीं किया है। हम शुक्रिया करेंगे अंसारी साहब का, शुक्रिया करेंगे वेंकटेश नायक साहब का जो हमारे साथ इस पूरी चर्चा में बने रहे। खबरों के सफर में इतना ही, बाकी की खबरों के लिए आप चलते रहिए सहारा समय के साथ। साथ।